Hi guys, welcome. Exam days चल रहे हैं, बच्चों के डाउट्स हैं। ये वाला डाउट हमारी प्रभ सिमर का है। प्रभ सिमर का ये वाला डाउट मेरे ख्याल से ncert का क्वेश्चन है। Calculate the number of oxide ions present in 5.1 grams of alumina. 5.1 grams of alumina में कितने ऑक्साइड आयंस हैं? मैंने कहा पहले देख तो लूं ये है क्या। वन मॉलिक्यूल ऑफ अल्यूमिना जो है A L two O three है, अगर अलग करूंगा तो ए एल प्लस थ्री होता है, ओ का माइनस टू होता है, means three ions of O minus two और टू आयंस ऑफ क्या बोलेंगे हम, two ions of A L plus three होते हैं। सबसे पहले हम ए एल टू ओ थ्री का मास निकालेंगे। ए एल टू ओ थ्री बना हुआ है twice of A L plus thrice of oxygen. Twice of A L का मास 27 होता है प्लस थ्राइस ऑफ ऑक्सीजन का मास 16 होता है। 54 प्लस 48 मेरे बच्चों, 8 और 4 12 का 2 एक हासिल, 102 ग्राम्स हो गया। अगर मैं इसका ग्राम मॉलिक्यूलर मास निकालूं तो 102 ग्राम्स के अंदर, अब समझना, एक मॉलिक्यूल में 3 आयंस ऑफ O2 हैं, तो वन मोल, वन मोल में कितने होंगे? 102 ग्राम्स में 3 मोल ऑफ O minus two होंगे। अगर मैं समझा पा रहा हूं तो पहले इस चीज को समझ लो। A L two O three के एक मॉलिक्यूल में दो तो ए एल के आयंस हैं एंड तीन ओ टू के आयन, आयंस हैं, तो वन मोल में two mole of A L plus three हो जाएंगे और इसके 3 मोल हो जाएंगे, नंबर ऑफ ऑक्साइड आयन। और वो भी हमने 102 ग्राम में नहीं पूछा, कितने ग्राम में पूछा है? 5.1 ग्राम्स में पूछा है, तो 5.1 ग्राम्स में हो जाएंगे एक्स मोल्स। हम मोल्स में बात कर रहे हैं, तो 102 upon 5.1 is equals to 3 mole upon x mole. जो भी आंसर आएगा वो मोल में आएगा। डेसिमल हटाओगे यहाँ जीरो आ जाएगा। 51 के टेबल में ये 20 आ जाता है, 51 के टेबल में 20 आ जाएगा, तो 20x बराबर हो जाएगा 3, x is equals to 3 upon 20 mole of O minus two ions are present. I hope कि मैंने ये सही कराया है और सही समझाया है प्रभ सिमर। ये पहला डाउट था आपका। आपका जो दूसरा डाउट है उसको ध्यान से देखो, पढ़ो, फिर मैं कराता हूं।
अब सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन प्रभ सिमर आज तगड़े क्वेश्चन लेकर आई है। How many moles of water are needed to get mass as that of 9 moles of carbon dioxide? 9 moles of carbon dioxide में जितना मास है उतने के लिए पानी के कितने मोल्स लगेंगे? मुश्किल क्वेश्चन है। सबसे पहले CO2 में आओ। CO2 बना होता है एक C का और दो O का। एक C मतलब एक इंटू बारह प्लस दो इंटू सोलह मतलब बारह प्लस बत्तीस मतलब फोर्टी फोर ग्राम्स होता है CO2 का। अगर आप ध्यान से देखो मोल कंसेप्ट में ना कई बार हम भागने लग जाते हैं, हम सॉल्व करने की तरफ चले जाते हैं, ज्यादा में जाना चाहिए बच्चे को सॉल्व कराने के लिए। वो कह रहा है how many grams of water are needed to get mass as of 9 moles of carbon dioxide. 9 mole of carbon dioxide का जितना मास है उतने मास के लिए पानी के कितने मोल्स लगेंगे। तो पहले तो मैंने अभी 1 मोल ऑफ उसका निकाला है। So therefore mass of 9 moles of CO2 हो जाएगा 9 इंटू फोर्टी फोर। मल्टीप्लाई मत करना, मत करो मल्टीप्लाई, 9 इंटू फोर्टी फोर ग्राम्स हो जाएगा। 9 मोल्स ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड का ये मास है। अब इतने मास के लिए पानी के कितने मोल्स चाहिए? अब पानी है blue, H two O, two into H plus one into O, two into one plus one into sixteen. बेटा two plus sixteen is eighteen grams. ये है mass of 1 mole of water. अब 1 मोल का जो मास है वो 18 ग्राम है और इतने मास के लिए nine into forty four grams mass के लिए बाबू कितने मोल्स लगेंगे? तो हमने लिख दिया एक्स मोल्स लगेंगे। कितने मोल्स लगेंगे? एक्स मोल्स। तो वन अपॉन एक्स बराबर हो जाएगा अट्ठारह अपॉन नाइन इंटू फोर्टी फोर। Class अगर सात है, नाइन वन जा नाइन टू जा टू वन जा टू ट्वेंटी टू जा, उधर अगर ले आओगे तो twenty two is equals to आ जाएगा एक्स। अगर मेरी क्लास मेरे साथ है तो मैंने कहीं गलती तो नहीं करी? मुझे लग रहा है मैंने गलती करी है। मुझे ऐसा लग रहा है 1 मोल के लिए 18 ग्राम चाहिए, तो इतने ग्राम के लिए कितने मोल्स चाहिए? तो मेरे हिसाब से 22 मोल्स। एक्स आ रहा है 22 moles of H two O will have same mass as of 9 moles of CO2. I hope कि मैं समझा पाया हूं। मेन गेम है समझाने वाले की। अगले हैं फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स। फिजिक्स के ये दो न्यूमेरिकल्स हैं। पहले मैं फराज का न्यूमेरिकल करा रहा हूं। फराज ने ये बोला है टू एम। फराज मैं तेरी इस बात से एग्री नहीं करता, बट अगर तूने बोला है तो मैं मान लेता हूं। Body of mass Two M K G is moving with a velocity of 36 kilometres per hour. It accelerates to 72 kilometres per hour in 10 seconds. यहाँ आते ही मेरा मूड खराब हो गया। अब क्योंकि ये बंदा सेकंड्स में है, क्योंकि ये बंदा सेकंड्स में है, तो बाकी बंदों को भी मीटर्स पर सेकंड में आना पड़ेगा। मीटर्स पर सेकंड में लाने के लिए फराज मल्टीप्लाई करेंगे फाइव बाई एटीन से। एटीन वन जा एटीन टू जा टेन मीटर्स पर सेकंड, एटीन वन जा एटीन फोर जा फाइव फोर जा ट्वेंटी मीटर्स पर सेकंड। पहले आराम से क्वेश्चन को समझ ले Faraz. A body of mass two M K G is moving with a velocity of यहाँ से यहाँ, find the work done and power. भैया वर्क डन बराबर होता है force into distance, force into distance होता है, फोर्स बराबर होता है M into A into S. Distance कितना ट्रैवल करा, find the work done and power. मैं एक बार देख लूं फराज, तेरे इस क्वेश्चन में कहीं पे वो ना हो। वर्क डन अब इन टेन सेकेंड्स भी दे रखा है, टाइम भी दे रखा है। एस बराबर होता है Faraz U T plus half A T square. Faraz U initial velocity ten into ten plus half, acceleration का फॉर्मूला होता है, एक्सेलरेशन बराबर होता है v minus U upon T, तो twenty minus ten upon ten, ten upon ten, Faraz one metres per second square, acceleration आ गई वन इंटू टेन का square, ten into ten is hundred plus half into hundred, two one जा टू फिफ्टी जा, आपका जो डिस्टेंस आ गया वो आ गया वन फिफ्टी मीटर्स फराज जी। तो मास, मास आ गया टू एम, एक्सेलरेशन है one metres per second square into distance आ गया one fifty metres, answer is one fifty into two, three hundred M joules. ये तो आ गया वर्क डन फराज। और पावर बराबर होती है Faraz ji work done upon time taken. Work done बराबर है three hundred M joules upon time taken is ten seconds, ten से टेन कट जाएगा, थ्री हंड्रेड एम वॉट्स। कहीं तूने गलती करी है फराज क्वेश्चन लिखने में, यहाँ सिर्फ टू के जी था, अगर टू एम है तो ये टू एम ले ले। अब फराज से मैं पूछूँगा, फराज कहेगा नहीं सर मैंने बिल्कुल सही करा है सर, मैं गलत नहीं हूं सर। तो एक बार इसको कॉपी कर ले फराज, आराम से कर ले, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। Now let's move on to this one. ये अच्छा क्वेश्चन है। एक बॉडी है जिसको फेंका गया है 45 मीटर हाई टावर से। A stone is dropped from a height of 45 meters high tower. Calculate its speed after 2 seconds. Dropped के केस में छोड़ा जाता है, u बराबर होता है 0 meters per second from the top of a 45 high meter high tower.
Calculate its speed after two seconds. दो सेकंड बाद तो टाइम दे दिया टू सेकंड्स, यहाँ बाय डिफॉल्ट है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी लोगे 9.8 मीटर्स पर सेकंड स्क्वायर, नीचे जा रहे हैं इसलिए प्लस में लोगे, क्योंकि नीचे जा रहे हैं इसलिए प्लस में लोगे, अपनी मर्जी से टेन मत लेना, आंसर तो इजी हो जाएगा बट मार्क्स जीरो हो जाएँगे। तो सबसे पहले v बराबर होता है u plus G T, u plus G T ये है वेलोसिटी आफ्टर टेन सेकेंड्स मेरे बच्चों। तो v is equals to u, u is zero plus nine point eight into time is two, तो v will be 19.6 meters per second. This is velocity after 2 seconds. This is velocity after दीदी 2 seconds. अगला पूछा गया है also find the speed at which the stone strikes the ground. Stone strikes the ground. अगर ये तो आपने दो सेकंड बाद की वेलोसिटी निकाली है, जमीन पे टकराने से पहले वेलोसिटी क्या होगी? यहां पर मेरी क्लास यूज करेगी v square minus u square is equals to two g h. ये वाला v square, v dash ले लूंगा इसे, v dash का square minus zero square is equal to two into nine point eight into forty five, decimal हटा देना, टेन आ जाएगा। फाइव के टेबल में नाइन जा, फाइव के टेबल में टू जा, टू से टू कट जाएगा। We square बराबर हो जाएगा नाइन इंटू नाइनटी एट, तो v बराबर हो जाएगा अंडर रूट में नाइन इंटू नाइनटी एट। अगर नाइनटी एट को समझो तो थ्री इंटू थ्री नाइन के factors, two into seven into seven, तो यहाँ आ जाएगा एक थ्री बाहर एक सेवन बाहर, root two, twenty one root two metres per second. Root two की वैल्यू डाल देना one point four one four two और आपका आ जाएगा। अगला पूछा गया है time taken by the stone to reach the ground. Time taken by the stone to reach the ground, इसमें h बराबर U T plus half G T square वाली मत लगाना, v is equals to u plus G T लगाओगे आपका आंसर आ जाएगा। V, v आया ट्वेंटी वन रूट टू बराबर u, u है zero plus nine point eight into T, तो t बराबर हो जाएगा twenty one root two divided by nine point eight, decimal हटाओगे टेन आ जाएगा ऊपर, सेवन थ्री जा, सेवन के टेबल में सेवन वन जा, सेवन सेवन फोर जा, ये आ जाएगा मेरे बच्चे thirty root two upon fourteen. ये भी कटेगा भी आगे और काट लो, फिफ्टीन आ जाएगा, सेवन आ जाएगा, fifteen root two by seven seconds. Root two की वैल्यू डाल देना, फाइनल आंसर आ जाएगा। इस छोटी सी वीडियो में मैंने अपनी लाइव क्लास वाले बच्चों के डाउट्स कराए हैं, डाल यूट्यूब पे रहा हूं बट किसी का तो भला हो ही जाएगा, इसमें कोई बुराई नहीं है। I see you guys in the next lecture. फिलहाल के लिए your Sameer sir is saying you good bye, God bless all, जय माता दी।